इस टॉपिक के अंदर हमने प्रीवियस टॉपिक में अपनी इंपॉर्टेंट टर्म्स देख ली जो हम यूज़ करते हैं। तो इस टॉपिक के अंदर हम देखते हैं कि स्टेप वाइज हम बिल्कुल स्क्रैच से हमें एक घर का नक्शा बनाना पड़ सकता है और डेफिनेटली हमने बनाना भी ऐसे ही है। जब क्लाइंट आपके पास आता है तो वो सिर्फ आपको इतना बता रहा होता है कि मेरा घर है वो फ़लाँ जगह पे एक फ़लाँ रोड के आगे जाएंगे या कौन सी स्कीम के अंदर है, सेक्टर अगर आपको बता दे तो उसके बाद आप साइट विज़िट जब करने जाते हैं आप वहाँ घर को सबसे पहले लोकेट करते हैं, जिस तरह हमने लास्ट टाइम देखा ओरिएंटेशंस वगैरह हम क्लियर करते हैं, उसकी डायमेंशंस को नोट करते हैं और फिर हम क्लाइंट रिक्वायरमेंट हम देखेंगे वहाँ जाके परफॉर्मा भी आपको नज़र आ रहा होगा, तो हम क्लाइंट रिक्वायरमेंट लेते हैं कि जिसका घर हम बना रहे हैं वो क्या चाहता है, उसके घर के अंदर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, उसको हम भी कुछ बाज़ औक़ात रिकमेंड कर रहे हैं, उसे बता रहे होते हैं कि आप ये कर लें, फिर वो हमें कुछ बता बता रहा होता है। परफॉर्मा फिल कराने के बाद हम उसको ग्राफ पेपर के ऊपर ट्रांसलेट करते हैं। ग्राफ पेपर पर ट्रांस ट्रांसफ़र करने के बाद एक जोनिंग प्लान हम बना लेंगे। जोनिंग प्लान जब हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद हम उसके अंदर डोर्स और विंडोज़, तो हम देखेंगे इसके अंदर के डोर्स हम कैसे बनाते हैं, विंडोज़ हम कैसे बनाते हैं। और फिर हम लास्ट इस टॉपिक पे डिज़ाइन कंसिडरेशंस जो हमने प्रीवियस टॉपिक में थ्योरेटिकल कवर की थी, इसमें हम प्रैक्टिकली आपको पिक्चर्स दिखा के, हाउस प्लान्स दिखा के हम देखेंगे कि किस तरह जो डिज़ाइन कंसिडरेशंस हैं वो इंपॉर्टेंट हैं और किस तरह हमारी डोर्स की प्लेसमेंट, विंडोज़ की प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट है और प्लान में क्या रोल प्ले करती है। तो बढ़ते हैं हम अपनी प्रेजेंटेशन की तरफ ताकि इस चीज़ को हम वहाँ जाके कवर करें। तो ये हमारे पास जो स्टेप्स इन्वॉल्व की हम बात करें या गाइडलाइंस नॉर्मली हम बात करते हैं कि कौन सी गाइडलाइंस हैं जो करनी चाहिए फॉलो। अगेन आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो ये तो हमने ऑलरेडी फ्लोर प्लान की डेफिनेशन भी पढ़ ली है, आप इसको खुद देख सकते हैं। तो ये हमारे पास कुछ स्टैंडर्ड डायमेंशंस हैं प्लॉट्स की, ये आपने अपने पास मेमोराइज़ कर लेनी है। आजकल क्योंकि हम बात कर रहे हैं Pakistan जैसा मुल्क जो कि एक ज़रूरी मुल्क है और हमारी डेवलपमेंट जो है वो बड़ी बेहंगम तरीके से शहरों में हुई जा रही है और हमारी ज़रख़ेज़ ज़री ज़मीनें जो हैं वो स्कीम्स में आई जा रही हैं। तो कोशिश आजकल गवर्नमेंट की भी प्रेफरेंस है और जो हमारी अथॉरिटीज़ हैं या जो हमारी म्यूनसिपल कमेटीज़ हैं, कॉरपोरेशन हैं, उनकी भी कोशिश है कि कम से कम अब प्लॉट साइज़ कम से कम हो, क्योंकि रहना तो एक फैमिली नहीं है, चाहे वो दो कनाल का हो या चाहे एक का हो। तो हमारा project करने की वन ऑफ the reason पाँच मरला के यही है, क्योंकि अब ज़्यादातर ऑनवर्ड जो कॉन्सेप्ट चलना है वो इस तरह के घर, और ये पाँच मरला या चार मरला के घर ये बहुत ज़्यादा शहरों में बन रहे हैं। अब तो अथॉरिटीज़ से रिकमेंड भी कर रही हैं और कोशिश कर रही हैं कि जितना कम से कम साइज़ ऑफ प्लान। तो ये दो डायमेंशंस आपने जो है वो याद रखनी है। हमेशा जो पहली डायमेंशन होती है वो हमारी एक्स एक्सिस है। फ़र्ज़ करें ये अगर ये प्लाट है, ये प्लाट है, ये प्लाट है, तो रोड बिल्कुल ये सामने से गुजर रही होगी। ये हमेशा आपने याद रखनी है, रोड हमारी जिस साइड से गुजरेगी वो हमारी एक्स डायमेंशन होती है और जो हमारी दूसरी डायमेंशन होगी वो हमारी वाई डायमेंशन है। तो पहले हम एक्स लिखते हैं और उसके साथ हम वाई लिखते हैं। जिस तरह तीन मरला में बीस feet by thirty three feet and nine inches, इसी तरह पाँच मरला में पच्चीस बाय पैंतालीस यानी पच्चीस एक्स और पैंतालीस वाई। इसी तरह ये दस का है, ये आपके पास बीस मरले में एक कनाल, ये हमारे पास दो कनाल्स का है। तो अब हम क्विकली गाइडलाइंस देख लेते हैं। सबसे पहले आपने देखना है, ये देख लें, ये एक रोड है, फ़र्ज़ करें ये कोई ज़मीन है, ये मेरे पास नज़र आ रही है, ये दरमियान में से रोड गुजर रही है। अब प्लॉटिंग कर लेते हैं हम, तो ये हमारे पास प्लॉटिंग हो गई है। बिल्कुल आप इमेजिन करें आपका घर शायद इसी तरह के एरिया में हो या आप आते जाते रहेंगे रहते होंगे। ये हमारे पास एक कोई एक रोड गुजर रही है और ये उसके अंदर प्लॉट है। इसमें से फ़र्ज़ करते हैं हम ये वाले प्लॉट की हमने जो है वो प्लान बनाना है, बाकी बने हुए या नहीं बने हुए, हमें जो प्लान मिला है वो ये है कि आपने इस घर का नक्शा बनाना है। अब हम आगे चलते हैं। अब सबसे पहला काम क्या करना है हमने, मैंडेटरी ओपन स्पेसेस। अब ये पाँच मरला की लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है वो क्या कहती है आपकी कि आपने फ्रंट साइड, ये ये हमारी फ्रंट है, ये हम यहाँ से यहाँ से गाड़ी एंटर होगी या यहाँ से ये हमारा मेन गेट होगा इधर या इस साइड पे हम दे सकते हैं। तो अब वो क्या कहते हैं कि आपने पाँच फीट सामने से जगह छोड़नी है और पाँच फुट आपने बैक से जगह छोड़नी है। आने वाले टॉपिक्स में हम इसकी डिटेल में भी जाएंगे कि ये छोड़नी क्यों ज़रूरी है और इसके फ़वाइद क्या हैं। इसी तरह अगर हम आगे बात करते हैं तो ये पाँच मरला लेकिन दस मरला से कम, उसका स्टैंडर्ड भी लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी एल डी ए जिसे हम कहते हैं बिल्कुल सेम है कि आपने पाँच, यानी जो आप कंस्ट्रक्शन है वो यहाँ करेंगे जो हैच है, इस एरिया में आप कुछ बना नहीं सकते, यानी परमानेंट कंस्ट्रक्शन आप नहीं कर सकते जिस तरह हम घर बना लेते हैं, कमरा बना लेते हैं। इसी तरह ये मैं क्विकली आगे जा रहा हूँ, ये दस मरला से तीस मरला की है कि आपने जो है वो दस सामने से छोड़ना है, सात पीछे से और पाँच जो है वो किसी एक साइड से, आप इस साइड से भी छोड़ सकते हैं या आप चाहें तो आप इस साइड से भी छोड़ सकते हैं। तो ये उन्होंने आपको अथॉरिटी दी हुई है और इसको कहते हैं फ्रंट साइड और इसको कहते हैं रेयर साइड। ये आपने टर्म यूज़ करनी है, ये जब भी आप पढ़ेंगे रेयर साइड की बात होगी क्योंकि बैक में होती है आपकी, तो ये आपके यहाँ पे गेट बना हुआ है, यहाँ पे आपकी गाड़ी एंटर होगी, ये आपका घर स्टार्ट हो रहा है, तो आपने इंश्योर करना है। इसी के साथ आगे चलें तो ये तीस मरला लेकिन दो कनाल से कम, तो यहाँ पे भी आप ये उसके स्टैंडर्ड्स आ रहे हैं। अब ये स्टैंडर्ड्स आपने ऐसा नहीं समझना कि ये हर जगह सेम रहेंगे, ये चेंज होते रहते हैं। आपने लाजमी उस जगह का कानून देखना है, बायलाज देखने हैं कि वो क्या कहते हैं कि आपने कितनी जगह छोड़नी है जो आपके प्लॉट के अकॉर्डिंग। इसके बाद ये टू कनाल एंड अबव, दो कनाल या उससे ज़्यादा की बात जब होगी तो इतना इतना आपने बीस सामने से और दस दस हर साइड से। अब जब भी आप project स्टार्ट करते हैं तो आप एक क्वेश्चनियर जो है वो क्लाइंट के लिए होता है, उसमें क्लाइंट का हम नाम लिख लेते हैं कि वो उसका जिससे हमने घर बनाना है वो कौन है, project डिस्क्रिप्शन है, लोकेशन कहाँ पे है, क्या वो चाह रहा है, कितने कमरे वो चाह रहा है हमसे, उनके फैमिली मेम्बर्स कितने हैं, किस तरह की वो लाइट चाहता है, उसके पास कार्स कितनी हैं। ये काफ़ी सारी रिक्वायरमेंट्स हम उनसे पहले ले लेते हैं ताकि हम जब घर बनाएं तो हम इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखें। इसके बाद जब भी हमने घर बनाने की तरफ जब जाना है तो स्टार्ट में हम ड्राइंग नहीं बनाते, ये याद रखना है आपने। जब भी हम घर का नक्शा बनाएंगे सबसे पहले हम या तो किसी रफ पेपर या हम कोशिश करेंगे किसी ग्राफ पेपर के ऊपर हम नक्शा बनाएं।
कभी भी आपने डायरेक्ट ड्राइंग नहीं करनी। हम अपना ग्राफ पेपर मुकम्मल करेंगे या हम किसी पेज के ऊपर, उसके बाद जब बिल्कुल हमारा कंप्लीट पेज बन चुका होगा, हमें पता चल जाएगा कि ये मेरा घर है, एक फॉर एग्जांपल पाँच मरला है, पच्चीस बाय पैंतालीस, उसके अंदर कार पोर्च, उसके अंदर बेडरूम्स की बात, पूरी ड्राइंग कंप्लीट करके जब मुझे लगेगा कि अब मेरा पेज के ऊपर कंप्लीट है और उसके हम पेश कोशिश करेंगे ग्राफ पेपर, क्योंकि यहाँ पे एक्स वाई लाइंस लगी होती है तो हमारी एक्यूरेसी और ज़्यादा बढ़ जाती है, हमारे लिए आसान होता है मेजरमेंट्स। जब हमें लगेगा कि हमारी मेजरमेंट्स आर ओके, इसके बाद हम जो है वो इसको आगे लेके ड्राइंग की तरफ कन्वर्ट करेंगे। पहले हम मैनुअल हाथ से बना लेंगे इस ग्राफ पेपर के ऊपर, और इसके बाद हम जब ग्राफ पेपर पे कंप्लीट करेंगे तो फिर हम जाके कन्वर्ट करेंगे इसको अपने ड्राइंग के अंदर। याद रखना है आपने, कभी भी डायरेक्ट ड्राइंग में आपने स्टार्ट नहीं करना काम। तो ये आप देख लें, ये हमारे पास एक ग्राफ पेपर के ऊपर बना हुआ है जिसको बाद में हम कन्वर्ट कर लेंगे कैड के अंदर। ये हमारे पास जोनिंग प्लान आ जाएगा। तो ये जो है अगर आप नोट करें तो क्या बना है, सबसे पहले ये मेरे पास बाउंड्री ऑफ प्लॉट है, ये मैंने उसकी जो है वो दीवार खड़ी कर दी है, ये आगे जाके हम देखेंगे कितने फीट की होती है। ये मैंने सेटबैक्स, वो जो मैंडेटरी ओपन स्पेसेस हैं, पाँच और पाँच आगे पीछे छोड़ दिया। अब मैं मेन गेट मेरा बन गया कि यहाँ से मेरी गाड़ी दाखिल होगी। अब मैं बाकी जो है वन बाय वन ये रिक्वायरमेंट्स बनती जाएंगी। अगर मैं अब आगे चलूँ तो ये आप देखें तो एक कंप्लीट जो है वो एक घर मेरे पास, ये मेरा बाथरूम है, ये बेडरूम बन गया, किचन है, ड्राइंग रूम है, कार पोर्च, लाउंज आ गया इसके अंदर, और ये सीढ़ियाँ भी आ गई कि अगर आपने इसे ऊपर जाना हो तो। ये इस तरह करके हमारा कुछ जोनिंग ऑफ फ्लोर प्लान, हम इसको जोनिंग भी कहते हैं, कि ये मेरा एक घर का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनेगा। आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, ये इसको फॉलो ऐसे नहीं कि एज इट इज़ फॉलो करना है। तो इसके साथ हम आ, बस एंडिंग की तरफ इस टॉपिक को मूव करते हैं। इसके बाद आ, फ़र्ज़ करें ये मेरे पास अब जब एक प्लान बन गया, अब मैंने इसके अंदर दरवाजे और खिड़कियां देनी है। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है कि मैंने अब जिस तरह ये किचन है, इसको कहीं ना कहीं से मैंने दरवाज़ा भी देना है, इसको कहीं ना कहीं से मैंने एक विंडो भी देनी है। अब दरवाज़ा बनाने के तरीके हमारे पास क्या होंगे ये हम जाके दोबारा देखेंगे भी सही। सबसे पहले हम अपना दरवाजे का फ्रेम बना लेते हैं। आप जब भी आप दरवाजे को देखेंगे तो उसका फ्रेम होता है जिससे, और इसके बाद जैसी फ्रेम बन जाएगा तो फिर हम जो है ये आपके सामने जो है आर्क हम बनाएंगे, और ये हमारी ओपनिंग है। असल में जब हम दरवाज़ा खोलते हैं तो आप देखते होंगे कि डोर ऐसे ओपन हो रहा होता है, तो ये हमारी ओपनिंग बन जाएगी और चौगाट लगाएंगे तो ये हमारे पास एक डोर का स्ट्रक्चर बनेगा। हमने सबसे पहले क्या एक फ्रेम बनाया अपना, और हमारी ये आर्क लगेगी और चौगाट हमने बनाई ओपनिंग। इसके साथ हमने मेन गेट जब बनाना होगा तो इसी को हम डबल कर देंगे। प्रेजेंटेशन आपके पास होगी, आप देख भी लेंगे। इसके साथ जब मैंने खिड़की बनानी होगी तो सबसे पहले मैंने खिड़की की ओवरऑल प्लान के अंदर की बात करें, ये प्लान के अंदर इस तरह हम बनाते हैं इसे। तो ये मैंने खिड़की का स्ट्रक्चर जो है वो जो वाल की थिकनेस है वो आ गई, इसके सेंटर में लाइन लगाई, एक इंच ऊपर और एक इंच नीचे लाइन, दरमियान वाली लाइन को हम डिलीट करेंगे। तो इस तरह प्लान के अंदर हम वाल को शो करते हैं, और ये जो हमारे पास प्रीवियस था इस तरह हम प्लान के अंदर डोर को शो करते हैं।
अब हम ये, आ, क्विकली जो है, आ, हम अब फ़र्ज़ करें ये मेरे पास जो है एक प्लान है। अब इसमें आप देखें तो किचन में क्रॉस लगा हुआ है। वजह क्या है कि इसके अंदर किचन में अभी कोई खिड़की नहीं है और हमने बात की थी कि किचन के अंदर वेंटिलेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये डिज़ाइन गलत है। आपने इसके अंदर इंश्योर करनी है कि खिड़की होनी चाहिए। अब फ़र्ज़ करें आगे हम चलते हैं तो ये हमारे पास एक और डिज़ाइन है। इसमें अब किचन के अंदर तो खिड़की दे दी हमने, लेकिन हमने क्या किया, ड्राइंग रूम के अंदर एक साइड में खिड़की दे दी है। तो ये हम खिड़की यहाँ विंडो नहीं दे सकते क्योंकि इस तरफ किसी और का घर है। तो कभी भी हम उस इस तरफ तो दे सकते हैं क्योंकि इस तरफ हमारी अपनी जगह है, लेकिन ये साइड गलत है तो इसलिए आपको ये क्रॉस कर रहा है। फिर एक और हमारे पास प्लान है, इसमें आप देखें तो ये ठीक है। अब वो बता रहा है कि ठीक है, खिड़की इधर ही होनी चाहिए। अभी हमने इसके अंदर डोर खुद नहीं लगाए, सिर्फ विंडोज़ की बात हम कर रहे हैं। अब हम ये अगले ही हमारे पास ड्राइंग है, इसमें अगर आप नोट करें तो क्या है, कभी भी आपने दरमियान में घर के हम सेंटर में डोर्स नहीं देंगे, दरवाज़ा हमेशा हम दीवार के साथ देते हैं। अब ये आपने हमेशा प्रिंसिपल याद रखना, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आप बिल्कुल बेडरूम के दरमियान में से आपका डोर हो, कोई साइड यूज़ करते हैं, ज़्यादातर प्रेफरेबली ये साइड हो जाएगी। इसी तरह ये आप देखें तो दरमियान सेंटर में नहीं देने। फिर हमारे पास आगे चलें तो ये देखें तो अब यहाँ पे वो ओके कर रहा है, ठीक है, ये दरवाजे हमने दीवारों के साथ इंश्योर कर लिए हैं। और ये उसने गलत किया है। क्यों गलत किया है? क्योंकि अब ये दरवाज़ा और ये दरवाज़ा बिल्कुल आमने सामने, अब ये खोल दें और ये खोल दें तो आपका अगर कोई बंदा मेहमान भी आया हुआ है तो वो यहाँ से बैठ के आपके बेडरूम तक एक्सेस है, उसे वो देख सकता है। तो ये कभी भी डिज़ाइन में रिकमेंड नहीं किया जाता। आपने ये प्राइवेसी लाजमी इंश्योर करनी है कमरे की। इसी के साथ ये हम लास्ट अगर अपने, अ, इमेजेस को देखें तो अब ये यहाँ ओके कर रहा है, अब ये कह रहा है यहाँ ठीक है, क्योंकि ये देखें अब बेडरूम और इनके, तो ये हमारे पास ये अब ये डोर डिफरेंट है, ये, ये अलहदा है और ये इस तरफ अलहदा बन रहा है। तो ये हमारे पास जो है इस तरह ये हमारी कुछ कंसिडरेशंस थी और गाइडलाइंस थी और इस तरह हम आगे प्लान को जाकर कंप्लीट करेंगे। तो इस टॉपिक के अंदर हमने देखा कि किस तरह हमने, अ, जब कि कोई, कोई भी हमारे पास क्लाइंट आता है, वो कहता है कि आपने मेरा घर का नक्शा बनाना है, तो घर के नक्शे से लेकर स्टेप वाइज हम, अ, किस तरह जो है वो मैंडेटरी ओपन स्पेसेस छोड़ देते हैं कि जो अथॉरिटीज़ में रिकमेंडेड होती हैं कि आपने छोड़नी है। फिर उसके बाद हमने जोनिंग प्लान या लेआउट प्लान देखा कि किस तरह हमने क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है वो, अ, सबसे पहले, अ, जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसको हमने ले लिया, उसके बाद हमने उसे ग्राफ पेपर के उससे ऊपर जो है वो ट्रांसलेट किया, ट्रांसफ़र किया, फिर हमने उसको digital फॉर्म में कैड के अंदर लेकर आए, फिर हमने उसकी जोनिंग के प्लान बना लिया कि उसकी रिक्वायर, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बेडरूम अगर उसने कहा है, उसने कहा है कि जी, आ, हमारा किचन होना चाहिए, तो उसकी प्लेसमेंट्स, और ये प्लेसमेंट हम बनाने के बाद दोबारा डिस्कशन भी करते हैं विद क्लाइंट कि ये मैंने एक प्लान बनाया है, आपने कहा ये ये चीज़ें होनी चाहिए, तो ये मैंने एक बना लिया है। इसके बाद वो फिर हमें कोई तब्दीलियाँ बताएगा, हम उसके अंदर तो आहिस्ता आहिस्ता करके हम फाइनल, आ, जो है वो, आ, पहुँच जाते हैं फाइनल स्टेज के ऊपर, जो कि हम एग्री कर जाते हैं, कंसेंसस डेवलप हो जाता है कि अब ये प्लान ओके है। फिर इसके साथ जो है हमने डिज़ाइन कंसिडरेशंस की आज प्लान्स भी देखे कि किस तरह हमने देखा कि एक घर नज़र आ रहा है हमारा किचन, और किचन के अंदर अगर विंडो नहीं है तो फिर हमने कहा कि ये विंडो होनी बहुत ज़रूरी है। फिर हमने डोर की प्लेसमेंट, अलाइनमेंट ऑफ डोर्स देखा। तो ये जितनी चीज़ें हमने, आ, इस प्रेजेंटेशन के अंदर कवर की हैं, ये भी जब हम प्लान, आ, फॉर्मली बना रहे होंगे कैड के अंदर, वहाँ जाके दोबारा हम रेफ़र भी करते रहेंगे वन बाय वन, ताकि हम ये मिस्टेक्स वहाँ रिपीट ना करें और हमारा एक बहुत एफिशिएंट प्लान बन जाए।